नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे सामान्य ज्ञान के बारे में। इसमें हम लोग विश्व का इतिहास टॉपिक लिए हुए हैं। इससे पहले हम लोग भारत का इतिहास पूरी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं। विश्व के इतिहास में लास्ट हम लोग क्लास में हम लोगों ने बात की थी फ्रांस की राज्य क्रांति के बारे में। आज बात करेंगे पूंजीवाद का विकास। आधुनिक युग की एक प्रमुख विशेषता पूंजीवाद का उदय है। पूंजीवाद को परिभाषित करते हुए जे एन हॉब्सन ने कहा कि पूंजीवाद एक औद्योगिक संगठन है जिसमें नियोक्ताओं की एक कंपनी या फिर एक नियोक्ता जिसके पास धन है और वह उस धन से वह कच्चे मालों एवं उपकरणों को प्राप्त करता है तथा श्रम लगाता है और मुनाफे के लिए बेहद पैमाने पर वस्तुओं का उत्पादन करता है। यही आपका पूंजीवाद है। कुलीन वर्ग के शहरों में रहने से शहरी क्षेत्रों में जमीन के मूल्य में वृद्धि इसका एक अन्य अनिवार्य परिणाम है हुई है। इससे जमीन के मालिकों की आय में अप्रत्याशित वृद्धि हुई है और इस प्रकार अर्जित आय में से पूंजी बनने लगी है। धर्म युद्ध के समय तथा उसके शीघ्र बाद होने वाले वाणिज्य के अप्रत्यक्ष प्रसार के फलस्वरूप इटली के नगर इससे अधिक लाभान्वित होते थे। इस कारण इटली के नगरों में ही आधुनिक पूंजीवाद के एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपकरण महाजनी प्रथा का महाजनी प्रथा या फिर बैंकिंग का पहले पहले उदय भी हुआ इटली में। इस प्रकार आपकी महाजनी एक पेशा बनता गया और साथ ही आधुनिक पूंजीवादी व्यवस्था का एक अभिन्न अंग भी बन गया। बात करें पूंजीवाद के परिणाम की बात करें तो पूंजीवाद के उदय के पश्चात उत्पादन के तरीके में परिवर्तन होने लगा। इस प्रणाली के अंतर्गत कुछ नए उद्योग धंधे आरंभ हो रहे थे क्योंकि गिल्ड प्रणाली इन उद्योग धंधों को नहीं चला सकती थी। खनिज उद्योग, मुद्रण तथा पुस्तक व्यवसाय, जहाजों का निर्माण आदि ऐसी उद्योग हैं आपके। मध्यकालीन कृषि प्रणाली या फिर मैनोरियल व्यवस्था पर पूंजीवाद का प्रभाव पड़ा। अपनी जागीरों को अधिक ला, लाभकर बनाने के उद्देश्य से अधिकतर जमींदार नगरों में रहने लगे थे तथा वाणिज्य व्यापार या फिर अपने कार्यों में अपना अधिकांश समय बिताने लगे थे। अपने रैयतों से उन्हें जो सेवाएँ या सामग्री आदि मिलती थी उनके बदले नकली नकदी मालगुजारी निर्धारित कर दी गई। अब बात करते हैं हम लोग वाणिज्यवाद के बारे में। वाणिज्यवाद एक विशेष प्रकार की नीति थी। मोटे तौर पर वाणिज्यवाद का अर्थ होता है आर्थिक राष्ट्रवाद, अर्थात राज्य के आर्थिक जीवन तथा उद्योग धंधों संबंधी कार्य एवं व्यापारिक कार्यकलापों की सरकार द्वारा नियमन। वाणिज्यवाद का उदय आपका 1600 से 1700 ईस्वी तक माना जाता है। इसकी कुछ विशेषताएँ 1800 ईस्वी तक कायम रहीं। सिर्फ डच सरकार सिर्फ डच सरकार ने वाणिज्यवाद को नहीं अपनाया। वाणिज्यवाद के सिद्धांत का सबसे अधिक पालन फ्रांस में चौदह लुई चौदहवें यानी कि 1643 से 1715 के शासनकाल में हुआ। वाणिज्यवाद का एक पहलू राज्य द्वारा वाणिज्यवाद का एक पहलू राज्य द्वारा सोना चांदी के संचय की अनवरत कोशिश था। इसे बुलियनवाद भी कहा जाता था। इसका अभिप्राय यह था कि किसी राष्ट्र की संपन्नता संपन्नता देश के अंदर जमा सोना चांदी पर निर्भर निर्भर करती थी। जिस देश के पास जितना अधिक सोना चांदी खजाना होगा वह देश उतना ही अधिक संपन्न होगा। इसके द्वारा प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में तेजी से विकास हुआ और लोगों ने पूंजी का संचय आरंभ किया। सोलह सौ सोलह सौ ईस्वी के बाद तो समुद्र पार के व्यापार के लिए अंग्रेजी, डच तथा फ्रांसीसी कंपनियाँ का तांता लग गया। इसमें सबसे सौभाग्यशाली तथा प्रख्यात हुई ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। इसकी स्थापना आपकी सोलह सौ में हुई थी, ठीक है। तो ये था आपका पूंजीवाद और उसी से संबंधित आपका वाणिज्यवाद। अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे अमेरिकी क्रांति के बारे में, ठीक है।